जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने वैक यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे shapgeeza cricket league T20 का जो मुकाबला Kabul Eagles versus Amo Sharks के बीच में खेला जाएगा, इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, पढ़ेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूं, अभी जो हम बात करेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। आप चले जाइएगा इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिखेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है। यहाँ पर जुड़ने के बाद आपको यहाँ क्या-क्या बेनिफिट मिल सकता है। सबसे पहले आपको जो बेनिफिट मिलेगा, मैं फाइनल टीम में अगर कोई चेंजेस करूँगा उसका अपडेट यहाँ पे दे दूंगा। उसके अलावा पिच रिपोर्ट या फिर कोई एप्लीकेशन पे डिपॉजिट ऑफर वगैरह सब आते हैं वो आपको मिल जाएंगे। साथ में अगर मैं एक्सचेंज 22 पे बाय सेल किसी को करता हूँ वो मैं आप लोगों को पिक कर दे दूंगा। उसके अलावा अगर मान के चलो कि मैं 11 चैलेंजर्स पे क्रिक क्विड्रा का पिक खेलता हूँ वो आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पे। साथ में कुबेरा का डियो क्विंटो पिक्स मिल जाएगा। बहुत सारी चीज़ आपको टेलीग्राम पे मैं प्रोवाइड करवाने की कोशिश करता रहता हूँ, तो आप लोग जरूर टेलीग्राम से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब आइए हम मैच को लेकर बात करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे विनिंग परसेंटेज यहाँ पे किसके ज़्यादा रहने वाला है। तो यहाँ काबुल ईगल्स की जो टीम है वो मुझे लगता है कि तगड़ी टीम है और इसके विनिंग चांसेस आपको दी जाएंगे तकरीबन से 70% के आसपास। बात कर लेंगे एएम को लेके तो इसके विनिंग चांसेस यहाँ पे 30% के आसपास होगा। अब आइए हम देखते हैं दोनों टीम पॉइंट्स टेबल में कहाँ पे विराजमान है। तो यहाँ पे आपको दिखेगी एएम और केई का जो टीम, तो केई दिखेगी नंबर 3 पे। इन्होंने 3 मैच में 2 मैच विन किए, एक मैच हारे हैं, टोटल इनके पास 4 पॉइंट है। और अगर हम बात कर लेंगे एएम को लेके तो इन्होंने 3 मैच खेले हैं, एक मैच विन किए, 2 मैच हारे हैं, टोटल इनके पास सिर्फ 2 पॉइंट है। अब आइए हम बात करते हैं इस टूर्नामेंट का जो लास्ट मैच खेला है एएम की टीम ने, वहाँ पे कि हाँ, इसका कैसा प्रदर्शन रहा है। तो ये बीडी के साथ खेल के लास्ट मैच आ रही है, जहाँ पे इनको 2 रन से हार झेलनी पड़ी थी। बीडी टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 122 रन खड़ा कर दिए थे बोर्ड पे। गेंदबाजी में बिलाल खान 4 ओवर में 35 रन देकर 0 विकेट लिए हुए थे। उसके अलावा, अलावा वफादार मोमंड 4 ओवर 31 रन 0 विकेट, अब्दुल्ला तनीवाल 4 ओवर 24 रन 1 विकेट, जुमागुल 2 में 29 रन 0 विकेट, अब्दुल वासी 4 ओवर 28 रन 2 विकेट, जमशीद खान 2 ओवर 12 रन 3 विकेट। अब देखो इस टूर्नामेंट में दिक्कतें क्या आती है। अगर आप जमशीद खान के ऊपर ध्यान दोगे, 2 ओवर में 12 रन देके 3 विकेट लिए थे, अब इसको तीसरा और चौथा ओवर नहीं मिला, तो यहाँ पे लगातार ये चीज़ होता रहता है। आपने 2 दिन पहले देखा होगा निजात मसूद ने 2 ओवर में 1 या 2 रन देके 2 विकेट लिए हुए थे, लेकिन इनको तीसरा और चौथा ओवर नहीं करवाया गया। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर ले, बिलाल खान आपको दिखेंगे ओमान वाला बहुत तगड़ा गेंदबाज है। उसके अलावा आपको दिख जाएंगे वफादार मोमेंट, और अगर जरूरत पड़ी और पिच ने स्पिन को ज़्यादा असिस्ट कर दी तभी आपको कोई स्पिन डेथ में गेंदबाजी करते दिख सकते हैं। अगर हम बात कर लेंगे बल्लेबाजी में असगर अटल 0 किए हुए थे, इंसाउल्लाह जनरल 26 रही, मंगल 3, जुम्मा गुल 50 किए हुए थे 48 बॉल में 5 चौका 2 छक्का की मदद से, बहीर शाह 23 किए हुए थे, हाजी मुराद मुरादी 25, अब्दुल तनीवाल 30 रन, जमशीद खान 0, अब्दुल वासी 0 किए हुए थे।
अब आइए हम बात करते हैं सामने जो टीम होंगी के ई, उनका लास्ट मैच किसके साथ हुआ था, तो के ई का मुकाबला हुआ था मैक के साथ, जहाँ पे के ई मैक को सिर्फ एक सौ उनतीस पे समेट दिए थे। गेंदबाजी में अजमतुल्ला उमरजय चार ओवर इक्कीस रन देके दो विकेट लिए हुए थे। हसीबुल्ला ऐसा गेंदबाज चलेगा तो गुच्छे में विकेट लेगा, नहीं चलेगा तो कुछ भी ये करके नहीं जाएगा, उस तरह का गेंदबाज है। इन्होंने डाले थे चार ओवर सत्रह रन दिए थे, दो विकेट लिए हुए थे। खालिद अहमद तीन ओवर उनतीस रन एक विकेट, शहीदुल्ला कमल एक ओवर नौ रन जीरो विकेट, चेकाइस अहमद चार ओवर अठारह रन तीन विकेट, खलील गुरबाज चार ओवर उनतीस रन जीरो विकेट। बात करें अगर हम बल्लेबाजी में, यहाँ पे रमाउल्ला गुरबाज जो कैप्टनसी कर रहे हैं वो बीस किए हुए थे, इब्राहिम जरदरान सत्तावन और शहीदुल्ला कमल बावन किए हुए थे। अगर इस टीम से हम बात करें डेथ बॉलिंग को लेकर तो अजमतुल्ला उमरजई कंफर्म दिखेंगे, इसके अलावा या तो आपको हसीबुल्ला दिखेंगे या फिर आपको दिख सकते हैं खलीद अहमद। अब कभी कभार कैस अहमद दिख जाए तो वहाँ भी कोई ऐसा नहीं कि डाउटफुल होना कि इस टूर्नामेंट में बेसिकली होता क्या है ना कि पिच स्पिन को कुछ ज़्यादा मदद करने लगती है और वहाँ पे स्पिनर जो होते हैं वो लास्ट में अठारह उन्नीस बीस इस सब ओवर में भी आपको आते हुए दिखेंगे। अगर हम बात करें कुछ बड़े स्टैट्स को लेके तो यहाँ पे आपको दिखेगा सबसे पहले कौन सी stats, venue reports. Venue reports आपको दिखेंगे ओवरऑल बॉलिंग फ्रेंडली विकेट दिखेंगी और ये जो पिच है वो पेसर्स को दिखेगी आपको मदद करते हुए। लेकिन यहाँ पे मैं आपको फिर से रिपीट कर दूँ, काबुल अफगानिस्तान में मैच है जहाँ पे आपको हमेशा स्पिन गेम में दिखेंगे। अगर हम इस पिच पे बात कर ले, top players at this venue based on last two years T twenty matches को लेकर, सईदुल्ला कमल ने खेले तीन मैचेस और चौवालीस पॉइंट तीन का बैटिंग एवरेज है, एक सौ चौबीस का इनका स्ट्राइक रेट है। डी रसूली तो खेल ही नहीं रहे हैं फिलहाल। आर गुरबाज दस मैच में यहाँ पे पच्चीस पॉइंट सात का बैटिंग एवरेज है, one sixty six point eighty eight का इनका स्ट्राइक रेट है। अजमतुल्ला उमरजई दस मैच में बाईस पॉइंट एक का बैटिंग एवरेज है और एक सौ पचपन का इनका स्ट्राइक रेट है। जुमागुल सात मैच खेले हैं यहाँ पे, तेरह का बैटिंग एवरेज है, अस्सी का स्ट्राइक रेट है। ए वासी सात मैच खेले हैं, बारह पॉइंट एक का इनका जो है एवरेज है और नब्बे का इनका स्ट्राइक रेट है। बॉलिंग में बात कर लेंगे, कैस अहमद ने तीन मैच में दो पॉइंट तीन विकेट पर मैच के बेसिस इन्होंने लिया हुआ है और इकोनॉमी भी लगभग इनका सात से नीचे का है। वाइस अजय शायद ना खेले फिर से, यहाँ पे हसीबुल्ला तीन मैच में आप मान के चलो one point seven wicket पर मैच इनका जो है वो है। उसके अलावा सिक्स पॉइंट नाइन वन का इकोनॉमी है। अब्दुल वासी सात मैच में one point four wicket approximate ये सभी मैच में लेते हैं, सेवन पॉइंट फोर टू का इनका इकोनॉमी है। जमशीद खान तीन मैच में one point three wicket पर मैच बेसिस पे ले रहे हैं, एट पॉइंट थ्री फोर का इनका इकोनॉमी है। अजमतुल्ला उमर से दस मैच में वन पॉइंट वन विकेट जो है पर मैच ले रहे हैं, सिक्स पॉइंट वन जीरो का इनका इकोनॉमी है। अगर पिच का हम बात करें, एवरेज टोटल स्कोर जो फर्स्ट इनिंग में लगता है वो वन थर्टी सेवन है और एवरेज टोटल स्कोर जो है वो यहाँ पे 132 माना जाता है। अब अगर हम बात कर लेंगे दोनों टीम आमने सामने लास्ट के जो है वो तीन मैच आए हैं, जहाँ पे केई की टीम ने दो बार विन की है, जो कि एक आया था 10 सितंबर 2020 को, 12 अक्टूबर 2019 को और 13 सितंबर 2017 को। तो वहाँ पे केई की टीम ने बोर्ड पे लगाए थे दो सौ तेईस रन और एएम की टीम लगाए थे 162 रन। फिर 12 अक्टूबर 2019 वाला जो हुआ था वहाँ पे केई की टीम लगाए थे 182 और यहाँ पे सामने वाली टीम लगाए थे 186। अगर हम बात कर ले उससे पहले तेरह सितंबर 2017 वाला, वहाँ पे पहले बल्लेबाजी करते हुए एएम ने लगाए थे 20 ओवर में 130 रन, केई ने 17 ओवर में टारगेट को चेज कर लिया था। अब हम बात कर लेते हैं लास्ट के पाँच मैच में किस टीम ने कितने विन किए हैं। तो एएम की टीम ने लास्ट के पाँच मैच में एक मैच विन किए, केई की टीम ने लास्ट के पाँच में से चार मैच विन किए हुए हैं। अब आइए हम देखते हैं दोनों टीम के प्लेयर्स के लास्ट के कुछ मैच में टी ट्वेंटी का स्टैट्स कि किस प्लेयर ने ड्रीम इलेवन के कितने पॉइंट दिए हुए हैं। सबसे पहले नाम आता है रामउल्ला गुरबाज को लिया। तब यहाँ पे रामउल्ला गुरबाज को लेकर आप एक चीज़ ध्यान रखना, ये आपको केई की तरफ से विकेट कीपिंग करते फिलहाल नहीं दिखेंगे। अगर ये विकेट कीपिंग करते हैं तो फिर आपके लिए कैप्टन वीसी के भी अच्छे खासे पिक बन जाएंगे। यहाँ पे रामउल्ला गुरबाज ने जो लास्ट के पांच टी ट्वेंटी आइज में ड्रीम इलेवन के पॉइंट्स दिए हुए हैं वो कुछ ऐसा है, thirty six, forty two, forty one, nineteen, fifty six, as Ranat forty one, eighteen, sixty one, thirty, as Zadran seventy five, twenty, twenty one, Qais Ahmad one hundred five, sixty two, seventy, seventy five, ninety three, Azmatullah Omarzai seventy four, fifty four, fifty two, ninety five, sixteen, twelve, Z Miracle ninety one, five thirty nine, A M Noori seventy, ten, sixty six, Sahidullah Kamal seventy four, fifty seven और फिफ्टी। उसके अलावा यहाँ पे एच गुरबाज चार अंठावन छियासठ, वाई जैसे देखने वाली बात होती है कि फिट हुआ है कि नहीं हुआ है, अगर होगा तो जरूर बैक करेंगे। एक ही मैच खेला, पांच विकेट लिया हुआ था। डब्ल्यू मोमेंट सोलह दो बासठ, एच एम मुरादी बावन अट्ठाईस बारह, हसीबुल्ला साठ बासठ, ए तनीवाल उन्यासी माइनस दो छत्तीस, बीसा पैंतालीस आठ छब्बीस, मोहम्मद नबी मोस्ट प्रोबेबली खेलेंगे नहीं, एम गुरबाज बारह सोलह अट्ठाईस, जेड गुला पैंसठ चौदह नौ, जेड एम शरीफी छः बीस, बी खान चार उनतीस, एम रहीम मंगल सात उनतीस छब्बीस, डब्ल्यू अली बारह चार। बाकी अगर यहाँ पे कोई अनएक्सपेक्टेड प्लेयर खेल जाते हैं तो उसको लेके मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। विकेट कीपर सेक्शन में बात करेंगे, आपके पास यहाँ पे मेरे को लगता है कि सिंपल एक ही बेहतरीन चॉइस है, वो है आर गुरबाज। इसके अलावा मुझे यहाँ पे कोई अच्छा पिक नजर नहीं आ रहा है। बैटिंग में आयज अदरान अच्छे पिक हैं, जरूर आप अपनी टीम में लेकर जाइए। आयज जन्नत भी अच्छे हैं और यहाँ पे आप तीसरे जो बैट्समैन ट्राई करो वो आपको दिख जाएंगे सईदुल्लाह कमल। इसके अलावा मिनी जीएल जीएल में आप ए रहीम मंगल को ट्राई कर सकते हो, जेगुला को भी आप लोग मिनी जीएल जीएल में ट्राई कीजिएगा, एसएल में दूरी बनाकर चलिएगा। इसके अलावा आर जदरान आप लोग मिनी जीएल जीएल में ट्राई कीजिएगा, एसएल में दूरी बनाइएगा। साथ में बी शाह को भी मैं यही बोलूँगा टैलेंटेड बैट्समैन है, लेकिन एसएल में दूरी बनाकर आप चल सकते हो क्योंकि पिच जो है वो स्पिन को ज़्यादा असिस्ट कर रही है और साथ में ज़्यादा लंबे स्कोर जा भी नहीं रहे हैं। बात करेंगे ऑलराउंडर से, एच गुरबाज को ट्राई कर लीजिए, अच्छे प्लेयर आपके टीम में होना चाहिए। इसके अलावा जियाउर रहमान शरीफी खेलते हैं तो मिनी जीएल जीएल में ट्राई कीजिएगा। स्मॉल लीग में ए वासी नूरी को ट्राई कर लीजिए। उसके अलावा यहाँ पे जमशीद को आप लोग मिनी जीएल जीएल में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में अच्छे पिक नहीं बनेंगे। बॉलिंग में बात कर लेंगे, कैस अहमद को ट्राई कर लो। इसके अलावा आप यहाँ पे डब्ल्यू मोमेंट को ट्राई कर सकते हो, अगर ए एम पहले गेंदबाजी करे तो। वाई जजाई खेलते आप जरूर बैक कीजिएगा। उसके अलावा मैंने यहाँ पे हसीबुल्ला को ट्राई किया हुआ है क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ पे के की टीम मजबूत रहने वाली है और इसके विनिंग चांसेस यहाँ पे आपको ज़्यादा दिखेंगे। उसके अलावा मैंने अपनी टीम में जगह दिया हुआ है यहाँ से ए ओमरजय को। अब लास्ट प्लेयर का जो ऑप्शन है ना, वो आप चाहो तो ए तनीवाल को ट्राई कर सकते हो, या आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों देंगे, बैटिंग थोड़ा कम देंगे, बॉलिंग अच्छे खासे करते नजर आ जाएंगे। इसके अलावा डब्लू मोमेंट को ट्राई कर सकते हो। मैं फिलहाल अपनी टीम में लेके जाऊंगा यहाँ पे बिलाल खान को। ध्यान रखिएगा ये वही बिलाल खान है जो अफगानिस्तान, दोस्त अफगानिस्तान मैंने बोल दिया। अब देखो यहाँ पे दिक्कतें क्या आती है, यहाँ पे दिखा रहा है अफगानिस्तान नेशनलिटी, लेकिन मैंने देखा था इसको पिछले मैच में, ये बिलाल खान वही था जो खेला था किसके साथ से, ओमान के साथ से, स्ट्राइक गेंदबाज है उसका। अब देखने वाली बात होती है, मैं एक बार कंफर्म कर लूंगा कि ये बिलाल खान वही है क्या। अगर वही होगा तो मैं इसको लेके जाऊंगा, अदरवाइज डब्लू मोमेंट को ट्राई कर लेंगे। फिलहाल के लिए मैंने अपनी टीम में जगह दिया हुआ है बिलाल खान वन को। अपने पास दस प्लेयर हो गए। अब एक प्लेयर अपने को और लेना है, किसका लेना है, अपने को लेना है यहाँ से एएम का। अब एएम का आप जमशीद को ट्राई कर सकते हो, ठीक ठाक पिक है। बैटिंग में आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे ट्राई कर सकते हो रहीम मंगल को, या फिर जो आपको बैट्समैन ट्राई करना हो ट्राई कर सकते हो। मैं यहाँ पर जगह दूंगा डब्लू मोमेंट को। आप फिलहाल मेरा फाइनल टीम प्रीव्यू आप देख लीजिए। ये दोनों गेंदबाज तभी मैं लेके जाऊंगा ना जब इनकी पहले गेंदबाजी आएंगे। अगर इनकी पहले बल्लेबाजी आती है ना तो मैं दो बल्लेबाज इनका ट्राई कर लूंगा, क्योंकि फिर मुझे लगता नहीं है कि ये टीम एक से दो विकेट से ज़्यादा लेने वाली है। फाइनल टीम प्रीव्यू में मैंने विकेट के पीछे गुरबाज को लिया हुआ है। बैटिंग में आय जदरान, सईदुल्लाह कमल, आय जन्नत को लिया हुआ है। ऑलराउंडर से एच गुरबाज, ए वासी नूरी को लिया हुआ है। बॉलर बॉलर में मैंने एच उल्ला, ए उमरजय, काइश अहमद को लिया हुआ है। उसके अलावा बिलाल खान और डब्लू मोमेंट को मैंने अपनी टीम में फिलहाल के लिए जगह दिया हुआ है। बात आती है कैप्टन वीसी को लेके। गेंदबाजी में आपके पास जो बेहतरीन कैप्टन वीसी का ऑप्शन मुझे नजर आ रहा है वो आपको दिखेंगे ये चार। इन चारों में से आप किसी दो को कैप्टन वीसी दे सकते हो। बल्लेबाजी में आप यहाँ पे इन तीन में से किसी दो को कैप्टन वीसी दे सकते हो। मैं तो बोलूंगा ज़्यादा आप बल्लेबाज के ऊपर ध्यान मत देना, आप जो है गेंदबाज के साथ स्टिक करने का कोशिश करो। फिलहाल मैंने कैप्टनसी अपना दिया हुआ है कैश अहमद को, वीसी मैंने दिया हुआ है अजमतुल्ला उमरजय को। अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदलाव होंगे तो उसको लेकर मैं आप लोग को टेलीग्राम पे अवगत करवा दूंगा। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइए कि आपके अकॉर्डिंग इस मैच में बेहतर कैप्टन वीसी के पिक कौन रहने वाले हैं।